Welcome back students Maths में आज आज आपका टॉपिक है Numbers Name क्या टॉपिक है? Numbers Name ठीक है? आपने पहले भी 1 से 10 तक की Spelling और उसके बाद 11 से 15 तक की Spelling लिख लिए है ठीक है? और हम उमीद करते हैं कि आपको वो Learned भी हो गई होगी ठीक है बेटा? तो आज आज है हम 16 से 20 तक की Spelling लिखेंगे और उसका Revision करेंगे ठीक है? तो कहां से 16 to 20 आज हम जो है 16 से लिखे 20 तक की Spelling लिखेंगे ठीक है तो चलिए इब स्टार्ट करते हैं सबसे पहले 16 की लिखना सुरू करते हैं ठीक है? 16 पहले हम digit को लिख लेते हैं 16 फिर क्या है? 17 एफिट 18 फिर 19 एफिट 19 एफिट 20 ठीक है? अब हम इसके राइट साइड में इसके Spelling लिखेंगे ठीक है? तो 16 की Spelling क्या होगी? सबसे पहले देखी आपको हमें ट्रिट बताते हैं इस ट्रिट से आप क्या करेंगे? सबसे पहले आप 6 के spelling लिखेंगे, ठीक है? 6 के spelling आपको पता है, आप रहाँ पे लिखेंगे S-I-X 6 हो गया ना? ये 6 हो गया, ठीक है? आपको लिखना क्या है? 16 के spelling तो आपने लिखेंगे S-I-X इसके बाद आप लिखेंगे T-E-E-N ठीक है, ये क्या हो गया? 16, ठीक है? अब आएंगे आप 17 पे ये आपकी 16 के spelling कम्पलीट हो गई आप आएंगे 17 पे, ठीक है? तो आप इसमें क्या करेंगे पेटा? पहले आप 7 के spelling लिखेंगे कैसे लिखेंगे? S-E-V-E-N 7 की हो गई उसके बाद देखे, थोड़ी सी चीटिंग करने है यहाँ उपर से आपको ठीक है? T-E-E-N ये विज़ाए सब में common रहेगा, ठीक है? तो यहाँ पे आपने 7 की spelling लिखेंगे इसके बाद यही T-E-E-N यहाँ से उतार के आप यहाँ पे लिखेंगे ठीक है? T-E-E-N यह क्या होगया? 17 पहले आपने 7 की spelling लिखी और जो है T-E-E-N उपर से चीटिंग करके थोड़ा सा यहाँ लिख दिया इस तरीके से आपकी 17 की spelling होगे इसके बाद आप लिखेंगे 18 की तो 18 में भी आपको क्या करना है? सेम वही प्रोसेस है आप जाए पहले 8 की spelling लिखेंगे कैसे लिखेंगे? E-I-G-H-T यह हो गई आपकी 8 की spelling ठीक है? अब आप क्या करेंगे? यह देखें यहाँ पर देखेंगे एक चीज़ आपको करना है यहाँ पर T पहले से हैं यह जो T आप पाद में लगा रहे थे यह T पहले से ही है 8 का क्योंकि 8 की spelling होती है? E-I-G-H-T ठीक है? तो यह T आप सिर्फ E-N को यहाँ से कॉमर उठाएंगे और यहाँ पर लेग देएंगे ठीक है? सो यहाँ पर आपने लिखा E-N E-I-G-H-T E-N यह क्यों हो गया? 18 ठीक है? 16, 17 और 18 की spelling अब की होगी अब आते हैं 19 पे सो 19 में क्या पहलेंगे? सबसे पहले आप वही प्रॉसेस पहले हम 9 की spelling इस दिन में यहाँ ठीक है? लिखेंगे N-I-N-E 9 का होगया फिर T-E-N करके यहाँ पे लिखेंगे हैं लिखेंगे हम T पिर लिखेंगे डबल E उसके बाद N-I-E क्यों होगया? 19 ठीक है? यह होगया आपका देखें, आपको अगर 16 का आगया स्वरी 13 से लेके यही श्टार्ट है ठीक है? 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ठीक है? अब आपका 20 की spelling जो है थोड़ी सी चेंज होगी ठीके उसको वो पैसे आप लिखेंगे आप लिखेंगे पहले T ऐसे लिखेंगे T W E N T Y ठीके लिखें होगया 20 इस तरीके से आपकी 16 से लेंके 20 तक की spelling कम्प्लीट होगे चलिए इसका रिविजन करते हैं 16 की spelling होगी S I X T E E N 16 S E V E N T E E N 17 E I G S T E N 18 N I N E T E N 19 And last T W E N T Y 20 ठीके मैटा तो आज आपकी 16 से लेंके 20 तक की spelling कम्प्लीट होगी इसको आप अपनी कॉपी में ऐसे ही बढ़िया बढ़िया देखेंगे हमसे भी ज़्यादा अच्छा रिखेंगे ठीके और उसको घर पे दो तीन बार उसका रिविजन भी करेंगे ठीके तो आज के लिए मैट्स में इतना ही इसके बार मिलेंगे हम आपसे नेट्स टेइग करन देखने करेंखे यह मैं रаты मिलेंगे स।